त्यौहार पर जब हम घर पे मिठाई बनाते हैं तो उसका तो स्वाद ही अलग होता है। आज मैंने बनाई है चंद्रकला। देखिए, चाँद के आकार के होने के कारण इसे चंद्रकला कहा जाता है। बहुत ही लाजवाब बनी है ये और इसे बनाना भी बहुत आसान है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी बनकर तैयार हुई है। तो एक चंद्रकला मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ कितनी सॉफ्ट और जूसी बनी है ये। तो देखिए, आप देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट बनी है। खाने में ये बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो चलिए हम चंद्रकला बनाना स्टार्ट करते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Manohar ki rasoi में। सबसे पहले आपको दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएँ। तो चलिए हम चंद्रकला मिठाई बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ 300 ग्राम मैदा लिया है। अब इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर। अगर आप बेकिंग सोडा ले रहे हैं तो वो दो चुटकी लेवें। दो चम्मच मैं यहाँ घी डाल रही हूँ। तो यहाँ देसी घी का यूज़ करेंगे क्योंकि इससे मिठाई बहुत अच्छी बनती है। आप चाहें तो तेल का दे सकते हैं मोइन इसमें, लेकिन तेल से वो टेस्ट नहीं आता है जो घी में आता है। तो हम त्योहारों पे अधिकतर देसी घी में ही मिठाइयाँ बनाते हैं। तो देखिए अच्छे से हमारा मोइन लग चुका है। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम सॉफ्ट सा आटा लगा लेंगे। जैसे हम रोटी का आटा लगाते हैं वैसे ही सॉफ्ट आटा लगा लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमने बहुत ही सॉफ्ट आटा लगा लिया है। इतना सॉफ्ट होना चाहिए आटा, ज़्यादा हार्ड नहीं होना चाहिए। तो इसको हम ढककर रख देंगे ताकि इस पर पपड़ी नहीं आए। और इसके लिए स्टफिंग बनाएँगे। तो यहाँ पंद्रह बीस मैंने बादाम लिए हैं, पंद्रह बीस ही काजू लिए हैं। तो इनको फाइन चॉप कर लेंगे। आप चाहें तो इनको चॉपर में भी चॉप कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से मैं इसे चक्कू से काट लूँगी। बहुत ही आसानी से ये कट जाएँगे। ज़्यादा मोटा नहीं रखना है आपको। कोशिश करें कि बिल्कुल बारीक ही काटें। और इसी तरीके से हम सारे काजू को भी कट कर लेंगे। तो देखिए सारे काजू और बादाम हमने कट कर लिए हैं। बिल्कुल फाइन चॉप कर लिया है इनको। अब एक पैन लेंगे, इसमें एक चम्मच मैंने घी डाला है। और इसमें सारे जो ड्राई फ्रूट्स हमने कट करके रखे हैं, काजू और बादाम, उनको डाल देंगे। एक मिनट के लिए इन्हें घी में रोस्ट करेंगे। यहाँ गैस की फ्लेम को स्लो रखेंगे। आप अपने मनपसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल सकते हैं। बहुत ही जल्दी ये हमारी स्टफिंग बनकर तैयार हो जाएगी। अब इसमें थोड़े से किशमिश डाल देंगे। दो चम्मच यहाँ मैं नारियल का बुरादा डाल रही हूँ। अगर आपको इसका टेस्ट अच्छा लगता है तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं या इसको स्किप भी कर सकते हैं। एक मिनट के लिए इसे चला लेंगे।
अब हमने यहाँ पे 200 ग्राम मावा लिया है। ये मार्केट का मावा है, आप चाहें तो घर पे भी बना सकते हैं। तो इससे स्टफिंग बहुत अच्छी बनेगी, तो आप मावा ज़रूर डालें। मावा को भी हम अच्छे से इसमें मिलाकर थोड़ी देर भून लेंगे। तो बहुत ही टेस्टी बनती है ये स्टफिंग। गैस की फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे और यहाँ अच्छे से मावा को हमें भूनना है ताकि मावे में कच्चापन नहीं रहे और मिठाई बहुत ही अच्छी बनेगी। लगातार चलाते हुए हमें मावा को भूनना है। तो देखिए मावा हमारा भूनते हुए चार से पाँच मिनट हो गए हैं और अच्छे से भुन गया है। तो ये हमारी स्टफिंग बनकर तैयार है। अब इसको ठंडा कर लेते हैं। अभी इसमें हमने शुगर पाउडर नहीं मिलाया है और गरम में हम नहीं मिलाएंगे, जब ये ठंडी हो जाएगी उसके बाद मिलाएंगे। तो चलिए अब हम चाशनी तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ एक कटोरी मैंने चीनी ली है और एक कटोरी मैंने पानी डाला है। इस टाइम हम गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और लगातार चम्मच चलाते हुए चीनी को घोल लेंगे। यहाँ हमें कोई तार की चाशनी नहीं बनानी है। चीनी घुलने के बाद तीन से चार उबाल लाना है, बस इतना ही हमें चाशनी को पकाना है। देखिए अब इसमें मैं थोड़ा सा फूड कलर डाल रही हूँ, अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, बाकी स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देंगे जिससे फ्लेवर अच्छा आएगा। देखिए हमारी चाशनी तैयार है, चार पांच उबाल इसमें आ गए हैं। तो इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। अब हमारी स्टफिंग भी ठंडी हो गई है तो इसमें हम चीनी मिला देते हैं। तो यहाँ मैंने बुरा शक्कर ली है आधा कप। यहाँ अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप मीठा कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपके पास बुरा शक्कर नहीं है तो आप चीनी को भी पीस कर मिला सकते हैं। तो अच्छे से इसको चीनी को मिला देंगे। ये हमारी स्टफिंग तैयार है। अब हम आटा देख लेते हैं। आटे को भी हमारे अच्छे से 10 मिनट रेस्ट मिल चुकी है। इसको हम थोड़ा सा और गूंथ लेते हैं ताकि अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। देखिए बहुत ही चिकना हो गया है आटा। ऐसा ही आटा हमें चाहिए। अब इसकी छोटी-छोटी हम लोइयां लेंगे। जैसे हम पूड़ी बनाते हैं उससे भी हम छोटी लेंगे। तो आप देख सकते हैं कितनी छोटी लोई ली है मैंने। यहाँ आप अगर बड़ी साइज़ की चंद्रकला बनाने चाहें तो आटा थोड़ा सा ज़्यादा ले लें। तो देखिए इस तरीके से हम सारी लोइयां बना लेंगे। अब एक लोई लेंगे और इसको हाथों से प्रेस करेंगे। आप चाहें तो इसे बेलन से बेल भी सकते हैं या एक बड़ी आकार की रोटी बेलकर उसको ग्लास से या कटोरी से कट भी कर सकते हैं।
ये हाथों से ही बनती है और बहुत ही अच्छी बनती है। तो देखिए, इस तरीके से मैंने हाथों से प्रेस करके इसकी छोटी छोटी सी पूड़ियाँ बना ली है। बहुत ही आसानी से बन जाती है क्योंकि आटा बहुत ही सॉफ्ट है। देखिए इस तरीके से। अब इसमें हम स्टफिंग भरेंगे तो ज़्यादा नहीं भरेंगे, हम थोड़ी सी भरेंगे ताकि आसानी से ये बंद हो जाए। थोड़ी सी स्टफिंग रखी है। अब ये जो दूसरी पूड़ी है इसके ऊपर लगा देंगे। अगर ये छोटी है तो इसको फैला देंगे थोड़ा सा और बराबर कर देंगे। आप चाहें तो इसे पानी से भी चिपका सकते हैं, लेकिन बहुत ही आसानी से ये चिपक जाती है। अब इसे हम फोल्ड करेंगे। तो देखिए, पहले दबाएँगे और फिर इसको अंदर की साइड मोड़ते जाएँगे। बहुत ही आसानी से बन जाती है। जब आप एक बार बनाएँगे तो अपने आप प्रैक्टिस हो जाएगी। एक चंद्रकला बनाने में आपको टाइम लगेगा, लेकिन जब आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप पूरी चंद्रकला बहुत ही आसानी से बना देंगे। तो देखिए, इस तरीके से हम सारे बना लेंगे। तो सारी चंद्रकला मेरी बन गई है। अब इन्हें हमें फ्राई करना है। तो मैंने यहाँ फ्राई करने के लिए घी का यूज़ किया है। आप चाहें तो इसे तेल में भी फ्राई कर सकते हैं। तो घी को मैंने नॉर्मल गरम किया है, ज़्यादा गरम नहीं करना है। अब एक एक करके इसमें चंद्रकला डाल देंगे। एक बार में जितनी आएगी उतनी ही डालेंगे। तो देखिए कितना आसान है हमारा घर में ही मिठाई बनाना। हम बहुत ही आसानी से शुद्ध तरीके से घर पे मिठाई बना सकते हैं। इसमें हमने बेकिंग पाउडर डाला है तो ये बहुत ही अच्छे से फूल जाएगी। जब एक साइड से थोड़ी सी पक जाए तो इसे फोल्ड कर देवें। सात से आठ मिनट में ये थोड़ी सी गोल्डन ब्राउन हो जाएगी। तो ध्यान रखना है कि आपको यहाँ गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखना है, हाई नहीं करना है। तो गोल्डन ब्राउन होने के बाद इन्हें हम निकाल लेंगे। तो देखिए, देख सकते हैं आप कितना अच्छा कलर आया है। इसी तरीके से हम दूसरा राउंड भी फ्राई कर लेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखें, हाई नहीं करें, नहीं तो एक बार में ही चंद्रकला जल जाएगी, जो खाने में बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगेगी। तो देखिए, एक साइड पकने के बाद दूसरी साइड हम इसे पलट देंगे। दूसरा बैच भी हमारा तैयार है। तो इन्हें भी अब निकाल लेंगे। ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, इस बात का विशेष ध्यान रखें। तो यहाँ गोल्डन ब्राउन हो चुका है तो अब निकाल रहे हैं। ये एक तरीके से जैसे हम गुजिया बनाते हैं वैसा ही है, बस इसकी शेप अलग है।
तो देखिए, आप देख सकते हैं हमारी चंद्रकला सारी फ्राई हो चुकी है। अब इन्हें हम चाशनी में डिप करेंगे। तो चाशनी हमारी हल्की ठंडी है। एक एक को हम इसमें डिप करते जाएँगे। बहुत ही अच्छी बनती है ये मिठाई और इसे बनाना भी बहुत आसान है। आठ से दस दिन तक आप इसे फ्रीज में रख सकते हैं। तो देखिए कितनी अच्छी बनकर तैयार हुई है। आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो लीजिए, तैयार है हमारी चंद्रकला, बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। तो आप भी इस तरीके से रेसिपी बनाइए और आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो अगर थोड़ा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।